हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Aj Medicines में। मैं हूं आपका दोस्त अजीत। आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट सिरप के बारे में बताऊंगा जिसका नाम है Lukofight syrup. इसे कैसे लेना होता है, किस बीमारी में इसे यूज़ किया जाता है, कितने दिनों तक इसे लेना होगा, यानी कि इसका कोर्स, कितने दिन में इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा, कहाँ से आप इसे परचेज कर सकते हो, क्या इसके नुकसान देखने को मिल सकते हैं, ये सारी जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से दूंगा। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप वीडियो को शुरू से लेके एंड तक जरूर देखें ताकि आप कोई भी जानकारी मिस ना कर सको। Lukofight syrup एक प्योर आयुर्वेदिक सिरप है जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से जिन महिलाओं को वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम होती है, यानी कि लिकोरिया की प्रॉब्लम, आम भाषा में कहें तो सफ़ेद पानी की प्रॉब्लम, उसके इलाज के लिए इसे यूज़ किया जाता है। यह 200 ml की पैकिंग में आता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। इस 200 ml की पैकिंग का जो प्राइस है वो है एक सौ पैंसठ रुपये, यानी one hundred sixty five rupees only. Company इसे बनाती है ऑल जेम्स हेल्थ केयर और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है, इसमें होता है सौंठ, अशोक छाल, अश्वगंधा, यष्टि मधु, ब्रह्मी, शिवलिंगी और मुसली और भी कई जड़ी बूटियों को मिलाकर इसे तैयार किया गया है। और ये जो दवा है आपको मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगी। अगर ना मिले तो आप इसे ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, या आप स्क्रीन पे देख पा रहे होगे एक नंबर आपको शो हो रहा होगा, इस नंबर पे भी फ़ोन करके इसे मंगा सकते हो। तो आपको परेशान नहीं होना है। अगर फिर भी आपको ये प्रोडक्ट ना मिले तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं आपको कोशिश करूंगा इसे प्रोवाइड कराने के लिए। अब मैं आपको बताता हूं कि इस दवा को कब और कैसे लेना होता है। देखिए, इस दवा को आपको दो टीस्पून सुबह, दो टीस्पून शाम को खाना खाने के बाद लेना होता है। सिंपल तरीके से ऐसे ही लेना है, कुछ भी पानी वगैरह नहीं मिलाना है इसके अंदर। और इस दवा को कब तक लेना है तो मैं आपको बता दूं, दो से तीन महीने का इसका कोर्स होता है। अगर किसी को काफ़ी पुराना ये प्रॉब्लम है तो वो तीन महीने कंटिन्यू लेंगे। अगर किसी को नई नई दिक्कत हुई है तो वो एक महीना ले लेंगे तो वो प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अब जान लेते हैं इसका रिजल्ट कितने दिन में देखने को मिलेगा। तो इसका रिजल्ट आपको पंद्रह दिन के अंदर देखने को मिलने लगेगा। बशर्ते कुछ परहेज आपको करना पड़ेगा। परहेज ये करना है कि आपको चावल का सेवन नहीं करना है, गरम मसाले से बनी चीज़ें कम से कम खानी है और आपको अचार, खटाई वगैरह बिल्कुल भी नहीं खाना है। ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
अब मैं आपको बताता हूँ कि इस दवा को लेने से क्या नुकसान देखने को मिल सकते हैं। देखिए, इससे कोई भी नुकसान देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि ये एक आयुर्वेदिक दवा है और इसके ना के बराबर साइड इफेक्ट देखे जाते हैं। फिर भी मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जब आप इस सिरप को लेते हो और लेने के बाद आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम होती है तो आप इस दवा को रोक दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से एक बार ज़रूर मिलें। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलता हूँ एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।